और आज के वीडियो के थंबनेल देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि हम लोग कंपेयर करने वाले हैं Pulsar 125 carbon fibre edition और Pulsar 125 Neon एडिशन। इन दोनों बाइक के प्राइस में कितना फ़र्क है, दोनों में आपको क्या कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिलता है, कौन कौन से कलर ऑप्शन मिल जाते हैं इन दोनों बाइक में, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। और साथ ही अगर आप इन दोनों बाइक में से किसी भी एक बाइक को फाइनेंस में लेना चाहते हैं तो मिनिमम डाउन पेमेंट कितना करना होगा, ईएमआई क्या रहेगी, इन सभी चीज़ों के बारे में आज के वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी।
नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी जैसा कि देख रहे हैं, मैं आया हूँ NewWave Bajaj में। शोरूम का एड्रेस और Contact Number आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है।
तो वीडियो में दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि Pulsar 125 दोस्तों अगर आप लेना चाहते हैं तो इस बाइक में आपको कितने वेरिएंट मिलते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं कि Pulsar 125 लेने के लिए आपको दो वेरिएंट मिलता है। पहला है Carbon Fibre Edition, जिसमें आपको दो ऑप्शन मिलता है, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसमें आपको स्प्लिट सीट वाला ऑप्शन मिलता है और साथ ही इसी में आपको एक सिंगल सीट वाला ऑप्शन भी मिल जाता है, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और अगर आप Pulsar 125 का नियॉन वेरिएंट लेते हैं, जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो इस बाइक में आपको एक ही वेरिएंट मिलता है जिसमें आपको सिंगल सीट मिल जाता है। और अब हम दोस्तों बाइक में मिलने वाले कलर ऑप्शन के बारे में भी जान लेते हैं। तो सबसे पहले बताता हूं कि अगर आप Pulsar 125 Neon एडिशन लेते हैं, जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो इस बाइक में आपको टोटल तीन कलर ऑप्शन मिलता है। पहला कलर आप देख रहे हैं ब्लैक के साथ सिल्वर ग्राफिक आपको मिलता है कुछ इस तरह का, और इसी में आपको एक ब्लैक एंड रेड और एक ग्रे कलर भी मिल जाता है। और आप अगर Pulsar 125 का Carbon Fibre Edition लेते हैं तो इस बाइक में आपको दो कलर ऑप्शन मिलता है, ब्लैक एंड रेड। इस बाइक में आपको रेड ग्राफिक नज़र आएगा कुछ इस तरह का, और दूसरा है ब्लैक एंड ब्लू जो ठीक बगल में ही खड़ा है, इसमें आपको कुछ ब्लू कलर का इस तरह का ग्राफिक नज़र आएगा। जो ग्राफिक रेड और ब्लैक दोनों का सेम ही है, मगर आप ध्यान देंगे तो Carbon Fibre Edition का जो ग्राफिक है वो और नियॉन का जो ग्राफिक है वो, इन दोनों में फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। मैं आपको दोनों ही ग्राफिक दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर, इन दोनों का ग्राफिक कुछ इस तरह आपको नज़र आएगा। तो इन दोनों में कौन सा ग्राफिक आपको ज़्यादा अच्छा लग रहा है आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर बताइए।
और आप अगर दोस्तों Pulsar 125 Neon मॉडल के साइड पैनल पे देखें
तो आप देखेंगे इस बाइक का साइड पैनल आपको बॉडी कलर में पेंट नजर आएगा और इस पर कोई भी ग्राफिक नहीं लगा है। वहीं आप अगर पल्सर का Carbon Fibre Edition लेते हैं तो इस बाइक का साइड पैनल आपको मैट फिनिश में नजर आएगा, इसमें बॉडी कलर का पेंट किया हुआ नहीं नजर आएगा। साथ ही इसमें कार्बन फाइबर टेक्सचर आपको एक ग्राफिक लगा हुआ मिलता है। और टेल लाइट पैनल पे देखिए तो यहाँ पे भी ग्राफिक काफ़ी बड़ा सा दिया गया, आप देख रहे हैं कॉर्नर से लेके एंड तक कार्बन फाइबर टेक्सचर ग्राफिक आपको इस मॉडल में लगा नजर आएगा। और ऊपर की तरफ में ग्राफिक के साथ 125 लिखा गया है। वहीं नियॉन मॉडल में आप देखेंगे तो नीचे की तरफ में कोई भी ग्राफिक नहीं है, सिर्फ आपको इस मॉडल में ऊपर की तरफ में ग्राफिक नजर आएगा जिसके ऊपर 125 लिखा गया है।
और अब दोस्तों इन दोनों ही बाइक के प्राइस के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि अगर आप Pulsar 125 Neon एडिशन लेते हैं तो इस बाइक का हमारे Jamshedpur का ऑन रोड प्राइस है 98,000 रुपीज़। और अगर आप Pulsar 125 carbon fibre edition लेते हैं तो इस बाइक का हमारे Jamshedpur का ऑन रोड प्राइस है 1,12,000 रुपीज़, जो नियॉन एडिशन से करीब 14,000 रुपीज़ महंगा है। और अब दोस्तों जानते हैं इन दोनों बाइक में आपको क्या फ़र्क देखने को मिलता है। तो सबसे पहले ध्यान देते हैं बाइक के रियर व्यू मिरर पे। तो आप देख रहे हैं दोनों ही बाइक में आपको सेम डिज़ाइन का ब्लैक फिनिश में रियर व्यू मिरर मिलता है। बाइक के हेडलैम्प पे ध्यान दें तो आप देखेंगे दोनों बाइक का हेडलैम्प आपको सेम डिज़ाइन में मिलता है, जो देखने में काफ़ी एग्रेसिव लुक के साथ मिलता है। और दोनों ही बाइक के हेडलैम्प में आपको हेलोजन बल्ब मिलता है। दोनों बाइक के फ्रंट सस्पेंशन में टेलीस्कोपिक फॉर्क मिलता है, मगर नियॉन के टेलीस्कोपिक फॉर्क के ऊपर आपको बॉडी कलर में ब्लैक फिनिश में मडगार्ड नजर आएगा और Carbon Fibre Edition में फ्रंट मडगार्ड में आपको Carbon Fibre टेक्सचर ग्राफिक मिलता है। और साइड में आप देख रहे हैं थोड़ा सा रेड स्टिकर भी लगा दिया गया है, जिससे एक आपको बाइक का जो फ्रंट मडगार्ड है ज़्यादा स्पोर्टी नज़र आता है।
और बाइक के व्हील पे ध्यान दें तो आप देखेंगे दोनों ही बाइक में आपको ब्लैक फिनिश सेम डिज़ाइन का अलॉय व्हील मिलता है 17 इंच का। और दोनों ही बाइक के फ्रंट में आपको 80 बाई 100 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर और दोनों ही बाइक के फ्रंट ब्रेक में 240 mm का डिस्क ब्रेक मिल जाता है। और इन दोनों ही बाइक के कंसोल और हैंडल बार पे लगे स्विचेस पे ध्यान दें तो आप देखेंगे दोनों में आपको सब कुछ सेम नजर आएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं नियॉन मॉडल, इसमें आपको डिजिटल एनालॉग कंसोल मिल रहा है और Carbon Fibre Edition में भी सेम डिज़ाइन का आपको डिजिटल एनालॉग कंसोल मिलता है। तो आप देख रहे हैं दोनों में कोई भी फर्क नहीं है। और दोनों ही बाइक के राइट साइड के हैंडल बार पे ध्यान दें तो आप देखेंगे दोनों मॉडल में आपको इंजन किल स्विच के साथ सेल्फ, इसमें भी आपको इंजन किल स्विच के साथ सेल्फ और लेफ्ट साइड के हैंडल बार पे आपको pass switch, high beam, low beam switch, turn signal, indicator switch और हॉर्न। और Carbon Fibre Edition में भी same pass switch, high beam, low beam switch, turn signal, indicator switch और हॉर्न नजर आएगा। और दोनों ही बाइक के फ्यूल टैंक पे ध्यान दें तो आप देखेंगे दोनों बाइक में दोस्तों आपको 11.5 लीटर कैपेसिटी का फ्यूल टैंक मिलता है, मगर टैंक के ऊपर जो टैंक पैड लगा है उसका डिज़ाइन थोड़ा सा चेंज है। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें आपको सिल्वर और ग्रे कलर नज़र आ रहा है और वहीं Carbon Fibre Edition में जो टैंक पैड लगा है उसमें सिल्वर के साथ carbon fibre texture tank pad पे ग्राफिक दिया गया है, जो इसका ग्राफिक देखने में ज़्यादा बेहतर लग रहा है नियॉन वाले से। और अब हम दोस्तों इन दोनों ही बाइक के सीट पे ध्यान देते हैं तो आप सभी जानते हैं कि अगर आप Carbon Fibre Edition लेते हैं तो इस बाइक में आपको टू पीस में Split Seat मिलता है, जो देखने में काफ़ी स्पोर्टी सा नज़र आता है। और ये मैं कहूँगा कि अगर आप सिंगल यूज़ करना चाहते हैं, अपने दोस्तों के साथ घूमना चाहते हैं और फैमिली में पहले से कोई एक बाइक है आपको अपने फैमिली के साथ यूज़ नहीं करना है इस बाइक को, तब मैं आपको ज़रूर बोलूँगा कि आप Pulsar 125 का Carbon Fibre Edition का Split Seat वाला बाइक लें, जिससे बाइक को एक काफ़ी अच्छा स्पोर्टी लुक मिल पाता है। और इस बाइक का जो ग्रैब बार आप देख रहे हैं, इसमें आपको स्प्लिट ग्रैब बार मिलता है। अगर आप पीछे में अगर किसी फीमेल पर्सन को बैठाते हैं तो इस ग्रैब बार को पकड़ के बैठने में थोड़ी सी परेशानी महसूस होती है। तो अच्छा होगा कि अगर आप Pulsar 125 का Carbon Fibre Edition लेना चाहते हैं और फैमिली के साथ भी यूज़ करना चाहते हैं तो मैं ज़रूर बोलूँगा कि आप इस बाइक का सिंगल सीट वाला वेरिएंट लें। और Pulsar 125 Neon एडिशन के सीट के बारे में आप सभी को जानकारी कि बाइक में आपको सिंगल पीस में काफ़ी लार्ज एंड कंफर्टेबल सीट मिलता है और बाइक में जो ग्रैब बार है आपको कुछ इस तरह का नज़र आएगा। और ये ग्रैब बार काफ़ी बेहतर रहता है पिलियन राइडर के लिए या पीछे में कोई फीमेल पर्सन बैठे हैं पिलियन, उनके लिए काफ़ी बेहतर रहता है। तो मैं बोलूँगा कि अगर आपको अपने फैमिली के साथ यूज़ करना है और ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करना है तो ज़रूर आप Pulsar 125 Neon मॉडल लें, क्योंकि इसे लेने से इस बाइक में आपकी काफ़ी ज़्यादा पैसों की सेविंग हो जाती है। और अब बाइक के टेल लैम्प पे ध्यान दें तो आप देखेंगे दोनों ही बाइक में आपको सेम डिज़ाइन का काफ़ी शार्प लुक में एलईडी टेल लैम्प मिलता है। दोनों बाइक के टर्न सिग्नल इंडिकेटर में रियर में नॉर्मल बल्ब और ये काफ़ी फ्लेक्सिबल है। इस वाले मॉडल में भी नियॉन में भी आपको ये काफ़ी फ्लेक्सिबल मिलता है। साथ ही बाइक के रियर सस्पेंशन पे ध्यान दें तो आप देखेंगे इसमें आपको gas charge spring loaded hydraulic type suspension मिलता है। और आपको Carbon Fibre Edition पे ध्यान दे तो यहाँ पे भी आपको सेम डिज़ाइन का gas charge spring loaded hydraulic type suspension मिलता है। दोनों ही बाइक के रियर टायर के ऊपर आपको टायर हगर लगा हुआ नजर आएगा। साथ ही दोनों ही बाइक के रियर में आपको 17 इंच के अलॉय व्हील में 100 बाई 90 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर मिलता है और दोनों ही बाइक के रियर में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक भी मिल जाता है। साथ ही एग्जॉस्ट पे ध्यान दें तो आप देखेंगे दोनों ही बाइक के एग्जॉस्ट के ऊपर आपको ब्लैक फिनिश में मेटल का मफलर कवर दोनों बाइक में लगा हुआ मिलता है, आप देख रहे हैं। और एक चेंजेस दोस्तों आप सभी को देखने को मिलेगा, अगर आप Pulsar 125 का Carbon Fibre Edition बाइक लेते हैं तो इस बाइक के इंजन के सामने में आपको काफ़ी स्पोर्टी सा इंजन काउल लगा हुआ मिलता है, जिसके ऊपर काफ़ी स्पोर्टी ग्राफिक भी लगा है। और अगर आप नियॉन मॉडल लेते हैं तो आप देख रहे हैं इस बाइक के इंजन के सामने में आपको इंजन काउल लगा हुआ नहीं मिलता है, मगर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहो तो दोस्तों इस बाइक में भी इंजन काउल लगवा सकते हैं। इस इंजन काउल को आपको बजाज के ऑथराइज सर्विस सेंटर से परचेस करना है और आप चाहो तो अपने नियॉन मॉडल में भी इस इंजन कॉल को इंस्टॉल कर सकते हैं। और अब बाइक के इंजन के बारे में जान लेते हैं। आपको बताना चाहूँगा दोनों ही बाइक में आपको 124.4 सीसी का 4 stroke 2 valve single cylinder air cooled engine मिलता है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर 11.8 पीएस का पावर और मैक्सिमम टॉर्क 10.8 एनएम का टॉर्क मिलता है। और बाइक के फ्यूल सप्लाई सिस्टम में अब आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम, ट्रांसमिशन में आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ बाइक के स्टार्टिंग में आपको किक स्टार्ट और सेल्फ स्टार्ट दोनों ही मिलता है।
और अगर आप दोस्तों Pulsar 125 carbon fibre edition को फाइनेंस में लेना चाहते हैं तो हमारे Jamshedpur के उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस से आप इस बाइक को सिर्फ 19,999 के डाउन पेमेंट पे फाइनेंस भी करा सकते हैं। अगर आप बाइक को 12 मंथ ईएमआई पे लेते हैं तो आपको हर मंथ पे करना होगा 9,110 रुपीज़। 24 मंथ ईएमआई पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा 5,040 रुपीज़ और 36 मंथ ईएमआई पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा 3,710 रुपीज़। और आप अगर दोस्तों Pulsar 125 का Neon एडिशन लेना चाहते हैं तो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस से आप इस बाइक को सिर्फ 19,999 के डाउन पेमेंट पे फाइनेंस भी करा सकते हैं। अगर आप इस बाइक को 12 मंथ ईएमआई पे लेते हैं तो आपको हर मंथ पे करना होगा 7,780 रुपीज़। 24 मंथ ईएमआई पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा 4,325 रुपीज़ और 36 मंथ ईएमआई पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा 3,172 रुपीज़। और इन दोनों ही बाइक में दोस्तों आपको कंपनी फिटेड लेग गार्ड और साड़ी गार्ड सेम डिज़ाइन का मिलता है। और वीडियो के लास्ट में रह गया कि बाइक में माइलेज कितना मिलेगा, तो आपको बताना चाहूँगा कि मैं काफ़ी टाइम पहले Pulsar 125 FI मॉडल का एक सिटी और एक हाईवे ये दोनों वीडियो कर चुका हूँ। अगर आपने इन दोनों वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके वीडियो देखिएगा, आपको माइलेज के बारे में जानकारी मिल जाएगी। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप सिटी के अंदर इको स्पीड में सही से सिंगल राइड में राइड करते हैं तो Pulsar 125 में आपको बहुत ही आराम से 52 से 55 तक का माइलेज देखने को मिलता है। मगर मैं कहूँगा फिर भी आप एक बार माइलेज टेस्ट देख लीजिए, आपको एक सही से जानकारी मिल जाएगी वीडियो में कि बाइक में कितना माइलेज मिलता है, कितने ट्रैफिक में राइड करने के बाद। और उसी वीडियो में दोस्तों आपको मेरा Pulsar 125 का राइड रिव्यू भी मिलेगा। और आप सबसे बोलना चाहूँगा कि आज के वीडियो में आपको इन दोनों बाइक में क्या फ़र्क देखने को मिलता है इसकी पूरी जानकारी मिल चुकी है। तो अगर आप Jamshedpur इसके आसपास से हैं और इस बाइक का टेस्ट राइड लेना चाहते हैं तो आप NewWave Bajaj में आ सकते हैं। शोरूम का एड्रेस और Contact Number आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। साथ ही मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल में कर दीजिएगा ताकि इसी तरह के और नए वीडियो आप तक पहुंच सके। और इस बाइक के बारे में कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं।